नमस्कार दोस्तों, welcome to 3phasors। आज हम इस वीडियो में निकालना सीखेंगे square of two digit number. सबसे पहले आप दो बेस को याद रखिए। टू डिजिट्स मतलब हमारे वन टू नाइन्टी नाइन, हंड्रेड हमारा थ्री डिजिट नंबर हो जाता है। तो सबसे पहले आप दो बेस बना के चलिए। अगर आप फिफ्टी को बेस बनाते हैं तो वन बाई टू, और अगर हंड्रेड को बेस मान रहे हैं तो इसका बेस वन हो जाएगा। हम एग्जाम्पल्स में देखेंगे इनका यूज़ कैसे करना है। हम, अ, सबसे पहले एग्जाम्पल, डायरेक्ट एग्जाम्पल्स करते हैं इसके लिए। एग्जाम्पल वन हमारा रहेगा, एग्जाम्पल कोई भी टू डिजिट नंबर, जैसे हम अभी नाइन्टी टू का स्क्वायर निकालेंगे। अब जैसा कि मैंने आपको पहले दो बेस बता रखे हैं, फिफ्टी या हंड्रेड। अब जिसका भी स्क्वायर आपको निकालना है उससे जो भी नज़दीक वाला बेस आपका होगा आप उसको बेस मान लीजिए। जैसे अभी नाइन्टी टू है जो कि हंड्रेड के क्लोज है, फिफ्टी से फार अवे है कंपेरेटिव टू हंड्रेड, तो आप हंड्रेड को बेस मानिए। अब हंड्रेड का हमारा बेस वन होता है। अब सबसे पहले आप जो भी इसके अंदर डिजिट है उसको अपने बेस में से उसको माइनस कर दीजिए। हंड्रेड माइनस नाइन्टी टू हमारा एट आ जाएगा। अब जो जो एट आएगा इसका आप स्क्वायर निकाल दें। एट का square is equals to sixty four. अब स्क्वायर निकालने के बाद ये जो दो स्क्वायर होगा उसको एज it is आप पुट करा दें लास्ट के दो डिजिट सिक्सटी फोर। अब ये जो एट आया है उसको नाइन्टी टू में ऐड कर दें। नाइन्टी टू प्लस, सॉरी एडिशन नहीं करना, माइनस करना है। आप सब्ट्रैक्ट करेंगे तो एट्टी फोर आएगा और इस एट्टी फोर को आप यहाँ पर लिख दें और आपका नाइन्टी टू का स्क्वायर निकला गया सेवन एट फोर सिक्स फोर। आप कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर सकते हैं, यही कैलकुलेशन आएगी आपकी। अब हम एक और एग्जांपल देख लेते हैं जो कि क्लोज टू फिफ्टी होगा, जिसका बेस हम फिफ्टी मानेंगे। फॉर एग्जांपल, एग्जांपल आपका फिफ्टी नाइन हो गया, फिफ्टी नाइन का स्क्वायर। अब देखिए ये फिफ्टी के क्लोज है तो हम बेस फिफ्टी मानेंगे, लेकिन इस बार जिसका हमें स्क्वायर निकालना है और बेस हमारा उससे छोटा है, इस केस में देखिए नाइन्टी टू जो था, नाइन्टी टू का जो इसका हमें स्क्वायर निकालना था वो बेस से छोटा है, बेस हमारा हंड्रेड था, लेकिन इस केस में हमारा बेस छोटा है और, अ, जिसका हमें स्क्वायर निकालना है वो बड़ा है। तो हम इस बार फिफ्टी नाइन में से फिफ्टी घटाएंगे। इस वाले केस में हमने बेस में से जिसका स्क्वायर निकाला था उसको घटाया था, इस बार हमें जिसको निकालना है, जिसका स्क्वायर निकालना है उसमें से अपने बेस को घटाएंगे।
59, यहाँ पे 9 आया है। अब हम इसका 9 का स्क्वायर करेंगे, 81। अब इस बार हमने, जैसा कि मैंने बोला कि जिसका स्क्वायर निकालना है उसमें से अपने बेस को घटाया है। तो जैसे कि हमने पिछली बार 92 जिसका मैं से स्क्वायर, जिसका स्क्वायर हमें निकालना था उसमें से हमने ये वाली वैल्यू घटाई थी। इस बार इस वैल्यू को एडिशन करना है, सब्ट्रैक्ट नहीं करना है। जैसे कि 9 आया इस बार, तो 59 प्लस 9 हो जाएगा, तो आपका 68 हो जाएगा। तो ये आपका 68 यहाँ पे आ गया और 81 ये आ गया। ये आपका 59 का होल स्क्वायर हो जाएगा। आप चेक कर सकते हैं, लेकिन हमारी अभी एक और मिस्टेक हो गई है। 68, जैसा कि मैंने बोला था हंड्रेड, 100 हमने इसमें बेस लिया था तो 100 का बेस 1 आता है। अब 50 है, 50 का बेस हमने वन बाई टू माना है, तो जब 59 प्लस 9 करेंगे तो 68 को 68 इंटू वन बाई टू हो जाएगा, जो कि आपका 34 होता है। तो 34 यहाँ पर आएगा, ना कि 68। ये बात का आप खास ध्यान रखिएगा, जब भी बेस 50 लेंगे तो एंड में जब 59 प्लस एंड जो जिसका स्क्वायर निकालना है, जो आपने ऐड किया है सब्ट्रैक्ट किया है, कुछ केसों में सब्ट्रैक्ट भी होगा, मैं एक और आपको एग्जांपल समझाऊंगा, उसमें एंड में आके इंटू वन बाई टू ज़रूर करना है अगर आपने 50 बेस लिया है तो, और अगर 100 लिया है तो एंड में एज इट इज़ चले जाता है 84, जैसे कि इस वाले केस में गया है। अब हम एक और एग्जाम्पल समझ लेते हैं इसी चीज़ को समझने के लिए। 38 का स्क्वायर, 38 का स्क्वायर निकालेंगे। अब इसमें भी क्लोज टू 50 है, 100 से काफ़ी फार अवे कंपेरेटिव टू 50, तो हम इसमें बेस 50 मानेंगे। तो इस बार लेकिन आप देखिए जिसका स्क्वायर निकालना है, इसे इसमें हुआ था, इस बार, इस बार हमने 100 बेस मारा था इस वाले केस में, तो 92 जो को इसका स्क्वायर हमें निकालना है वो छोटा है 100 से, तो हमने 100 बेस में से इसको घटाया। इस वाले केस में जिसका हमें स्क्वायर निकाला था वो बेस से बड़ा था, तो हमने इसमें से इसको घटाया बेस को। इस बार बेस से जिसका स्क्वायर निकालना है वो छोटा है, जैसे कि इस वाले केस में हुआ था, तो इस बार हम बेस में से सब्ट्रैक्ट करेंगे 38, हमारा 12 आएगा, हम 12 का स्क्वायर करेंगे 144। अब देखिए जैसा कि मैंने, अ, क्यूब ऑफ, अ, वो square of 3 digit number में समझाया था, 3 डिजिट नहीं आते हैं लास्ट में, सिर्फ लास्ट के 2 डिजिट जाएंगे 44 ऊपर।
फोर्टी फोर। ये जो वन है आपका कैरी हो जाएगा, आगे मैं बताऊंगा। ट्वेल्व है, अब इस बार फिर जैसा कि हमने देखा है कि हमने बेस में से जिसको बेस माना है उसमें से जिसका स्क्वायर निकाला है उसको घटाया है, तो इस बार फिर थर्टी एट प्लस ट्वेल्व, इस बार प्लस नहीं करेंगे, एडिशन नहीं करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, जैसा कि इस वाले केस में किया था, क्योंकि इसमें भी बेस बड़ा था, इसमें भी बेस बड़ा है, तो हम यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करेंगे। और जिसमें बेस बड़ा नहीं होता है उसमें आप एडिशन करते हैं। थर्टी एट में से ट्वेल्व सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका ट्वेंटी सिक्स आएगा। अब हमने बेस फिफ्टी माना है तो याद रखिएगा into one by two and में ज़रूर करना है, तो थर्टीन आएगा। अब जैसा कि मैंने बोला था ये वाला कैरी आपका यहाँ ऐड हो जाएगा, प्लस वन फोर्टीन और फोर्टीन यहाँ पहुँच जाएगा, तो आपका थर्टी, थर्टी एट का स्क्वायर वन फोर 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 हो जाएगा। आप कैलकुलेटर से चेक कर लीजिएगा। अब कुछ मैं आपको एंड में इसको समअप कर देता हूँ। हमेशा याद रखिएगा फिफ्टी अगर बेस मान रहे हैं तो एंड में इंटू वन बाई टू ज़रूर होगा। अगर आप बेस में से जो भी, अ, जिसका भी स्क्वायर निकाल रहे हैं, जो क्लोजेस्ट बेस होगा आपका फिफ्टी है तो फिफ्टी, हंड्रेड है तो हंड्रेड लीजिएगा। अगर आप फिफ्टी मान रहे हैं तो इंटू वन बाई टू ज़रूर होता है एंड में। अगर जिसका आप, अ, स्क्वायर निकाल रहे हैं अगर वो बेस से छोटा है तो यहाँ पर सब्ट्रैक्ट होता है। इस केस में भी हंड्रेड माइनस नाइन्टी टू और नाइन्टी टू जिसका स्क्वायर निकाला जाए यहाँ पर भी सब्ट्रैक्ट होगा। और अगर जैसा कि इस वाले केस में भी दिखा गया थर्टी एट, थर्टी एट फिफ्टी से छोटा था तो यहाँ भी माइनस किया है, यहाँ भी माइनस किया है। अब जहाँ पर आपका जो जिसका स्क्वायर निकालना है नंबर का वो अगर बड़ा है आपके बेस से तो नंबर में से बेस सब्ट्रैक्ट होगा, लेकिन जब एंड में यहाँ पर सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, फिफ्टी नाइन जिसका निकालना है और जो हमारा आता है उसको ऐड करना है यहाँ पे, ये याद रखिएगा। और जब भी फिफ्टी बेस लेते हैं तो एंड में यहाँ पर वन बाय टू ज़रूर होता है। बस square of two digit numbers में इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक बटन हिट करें, सब्सक्राइब करें to 3phasors, and I hope you will have a great future ahead. Thank you very much.